कही समय का एक तारा अक्षर अक्षर दीप जले फैले शिक्षा का ओजियारा कही समय का एक तारा पढ़ लिक लिक पढ़ बन होशियार समझ बढ़े तो पढ़े विचा बड़ा ग्यान से नाधन दूजा करती दुनिया ग्यान की पूचा शिक्षा है अनमोल रतन पढ़ने का सब करो चतन ये है कही समय का एक तारा अक्षर अक्षर दीप जले फैले शिक्षा का ओजियारा कही समय का एक तारा पढ़ने लिखने का तो मजा ही कुछ और है पढ़ें और पढ़ाएं जीवन में खुशियां भैलाएं राश्ट्रिय साक्षर का मिशन रूंडली है अक्षर की पहचा अक्षर हसली चीज है इसमें है संसा चीजों में से जांकता अक्षर गाता सब चीजों में छिपा है अक्षर आओ करे पहचान शुरुआत से अंत तक सबका एक निशा इसमें अक्षर उसमें अक्षर अपने है सब साथी अक्षर आओ खेले खेल हमारा नाम है जिसका अक्षर मेला जैसाक्षरता बहुत खुफसूरत बहुत बिलफरेव है हमारा आपका ये संसार इस संसार की असली भाषा है प्यार, हिस्सेदारी और समझ लेकिन प्यार करने के लिए तो भाषा की जरूरत होती है और भाषा के लिए अक्षरों की जरूरत होती है अक्षरों की संसार से संपूर्ण होता है हमारा ये संसार हमारे यहां आई वे सब नवस अक्षर महमानों ने अपने संसार में यस अधूरेपन को पूरा किया है और इस पूरेपन का मेला है आज का ये अक्षर मेला मेरे साथ आपके इस मेले में साथ देने के लिए आए हैं दो खास महमान रंगमंच और फिल्मी दुनिया के सुप्रसिद लेखक और अभनेत्री जावेद अख्तर और शबाना आजमी इन दोनों का हमेशा से अक्षरों से बहुत करीबी का रिष्टा रहा है इन्होंने अक्षरों की पूंजी विरासत में पाई है स्वागत कीजेगा जावेद साव और शबाना जीचा साक्षर होने पर आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक बाद यह जो आज होने जा रहा है यह तो सिर्फ एक खेल है इसमें जीतना इतनी एहम बात नहीं है जितना के इसमें हिस्सा लेना और हिस्सा आप सभी लोग ले रहे हैं इसलिए आप सब लोगों को बहुत-बहुत मुबारक बाद उमीद है कि आत्म निर्भर होने के रास्ते पे आपने जो पहला कदम उठाया है इसी रास्ते पे आप बहुत तेजी और काम्याबी से आगे वढ़ेंगे जाविद जी मैं तो यह कहना चाहूंगा जैसे देखने के लिए आख आवश्चक है और सुनने के लिए काम आवश्चक है और बोलने के लिए जबान आवश्चक है उसी तरह जिन्दगी को समझने के लिए और अपनी समस्याओ को हल करने के लिए साकशर्ता अवश्चक है और यह आपने हसल कर लिए तो आधी वाजी तो आपने जीत लिए उसी दिए आधी बैस घुराम से लुट रासर चलिए महमानों से मिलने के बाद अब आपकी परिशे करा देते हैं हमारी टीमों से सबसे पहले है हमारी सिर्मोर हिमाचल की टीम दूसरी है हमारी दिल्ली की उत्री पूर्वी जिला की टीम और ये है हमारी अजमेर राजिस्तान की टीम और ये हैं अक्षर मेला के नाशनल फाइनल्स आईए चलके मिलते हैं सिरमौर की टीम से और ये हैं उनकी स्वेम सेवक सुनीता और सुनीता के साथ आए है सलीम अद्दीन और रमा और ये है मस्तो और ये है पिंकी और ये उत्करी पूरवी जिला की टीम और इनकी स्वेम सेवक का नाम है दीप चन्दाजाद जी के साथ आए है शित्पसाद, राम आशीश और ये जैकिशाद और ये नस्रीम और ये है हमारी अजमेर राजस्तान की टीम और इनके स्वम्सेवक का नाम है कनहिया लालमालाकार कनहिया के साथ आए हैं रामना, थरी राम, मेदी बाई और विमला चलिए अब इनके साथ परिशे हो गया आप चलके खेलते हैं अपना पहला खेल जो कि है खोजबीन हमें क्या करना है इन्हें क्या करना है और आपको तो देखना है कि शब्दों की जाली में से इने कुछ शब्द खोज के निकालने है और दूसरे मेंबर को इधर लिखने है आप तयार है चलिए हमें पहले आपके पास आती हो सिर्मौर की टीम सुनीता कौन जाएगा यहां से पहचानने कौन लिखने मस्तों दी जाएगी पहचानने और पिंक की जाएगी लिखने है आपको यहां पहचानने है द्यवसाय की नाम द्यवसाय और यह रही आपकी जाली आपके समय शुरू होता है अब पीछ डॉक्टर का है नोने आपके साथ ही आपकी मदद कर सकते हैं वकील वकील किसान किसान दर्जी दर्जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलिए बैठिए आपके पास बहुत समय है पिंकी आराम से अराम से एक जना रहेगा है यहां सिर्फ मस्तों अगर आप आईए तो पिंकी तुम वापस जा और सारे अक्षर देख लीजेगा शब्द सही होना चाहिए आप के पास अभी 17 सेकंड है चलिए डॉक्टर और क्या कहा उन्होंने दर्जी कहा और वकील कहा और किसान कहा चलिए चलिए जल्दी आप अपना ये शब्दी देख लीजे बस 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 मस्तो बास चाविज साब डॉक्टर सही है ठीक है डॉक्टर ये तो थोड़ा अधार रहे गया और इसके लिए हम बिंदी के लिए नहीं काटते जी तो आपके हो गई साथ अंग चलिए आप मुझे बताएं कि चंजी यहां से कौन जाएगा पहचानने कौन लिखने लिखने के लिए सुप्रसाज जी और पहचानने गलेज नसी अच्छा नसीन आपको पहचानने है यहां पर धातु के नाम और आपकी जाली है यह आपका समय शुरू होता है अब सोना सोना पीतल पीतल तामबा तामबा लोहा और लोहा बिल्कल सही नसीन आपके पास एक दूसरे जनाएगा तो आप वापस जाएं प्लीज सोना तामबा लोहा पीतल अराम से बहुत समय है सही सही लिखेगा अराम से पास और कनहिया से पूछते हैं कि कौन जाएगा पहचानने कौन जाएगा लिखे लिखने के लिखने के लिए जाएगी मेदी बाई और पहचानने के लिए जाए कि विमला अच्छा आपको यहां पहचानने है घरेलू दवाईयों के नाम और यह रही आपकी जाली आपका समय शुरू होता है अब तुलसी तुलसी हल्दी हल्दी सहब शहब दरवा एक और जो जो देखो पर से दीजिट नीम नीम बिल्कुल सही का हार विदी बाई आपको यह आगे चली एक जो नह रहे गाए हां 20 सेकंड है आपके पास चलिए और एक और है चलिए लगा दीजिए उसको भी बहुत अच्छे आई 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 अदर आई तुलसी हल्दी नीम शहब तुलसी हल्दी नीम शहब इनके हो गए असी अंग चलिए जी हमारा खोजबीन का खेल यहीं खत्म होता है अब देखते हैं किसको मिले कितने अंग इस खेल के बाद हिमाशल प्रदेश के सिरमौर जिला को 60 अंग दिली के उत्री पूर्वी जिला को 80 अंग और राज़स्तान के जमेर जिला को भी 80 अंग हुआ हुआ हो है हमने अप्री टीमों के अप्ने खिलाडियों की अंग तो उनके भाई खाते में लिख दिये अब हमें अपने भाई खाते में भी तो लिखना चाहिए हमारे अगले खेल का नाम है यह वही कुछ गणित की बाते हैं और आप सबसे अकेले केले में होएंगी सबसे पहले हम आपके पास आते हैं स्रमौर की टीम सुनीता आप बताईए आप कहां जो गणत में मजबूत है उसको बेजेगा रमा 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 तुम जाओगी हाँ आप मुझे अपने बारे में कुछ बता रह कि मज़े शौक निधा स्योक नहीं था शौक नहीं था कभी तो चाने कि पढ़ना चाहिए ने गेंडिक एक दिन हमारे गाहों में एक लड़की बीमार हो गई थी तो उनके घर में कोई नहीं था तो मैंने उसको रियक्शन हो गया उसका फिर नोगे घर्वालों ने बुझे दान्टा बहुत बोले कि अगर पढ़ती तो तो समझती बहुत डान्टा देदी माग में उसकी ठहस पोंच गए और मैंने सचा कि कहीं से अगर कुछ ऐसी जैसे साक्षरता चली ऐसा था था तो मैं पढ़ती जरूर और कुछ दिनाबाद साक्षरता चली और मैंने पढ़ना सि जाती हूं कि जो मेरी तरह अनपड होगी मैं उनको पढ़ा हूं यह तो बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छे रमा आप आप आईए और वहां करेंगे लेकिन आप सोच समझके जवाब लिखेगा और आपका समय शुरू होता है अब 35 जमाद त्रेपन बने थासी वह थैटार गटांव व्हाद अनल आपने ताह था लुदा अंका लग अलगना बोले अच्छा पूरे भूले तेरा गुना नव बने 107 107 107 109 नो जल्दीकर बाग में नो नीचे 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 नो उपर लगा नीचे लानो बस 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 रमा सबसे पहला 28 सही है दूसरा होना चाहिए था 57 ये गलत है तीसरा होना चाहिए था 117 और 14 होना चाहिए था सिर्फ 9 तो आपके हो गए एक सही आपको मिलते हैं इसके 10 संक चलिए अब मुझे दिल्ली की टीम बताएं कि दीप चेंजी यहां से कौन जाएगा गणित के सवाल है गणित के लि फिर्की खोलिए और ये रहे आपके गणित के सवाल आपका समय शुरू होता है अब 27 जमा से तालिस बने 68 घटा बारा बने 64 15 गुणा आट बने शपन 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 आप वापस आजाए ये फिर रमाशीष 15 गुणा आट बने और 75 भाग तीन बने वस्रीन 25 हो गया चलिए 74 सही है 56 सही है 120 सही है और 25 भी सही है आपके हो गई चालिजन नग्स आपके अब आपके अब आते हैं अपनी बहुत सुंदर अजमेर राजस्थान की टीम के पास और आप मुझे बताएं का निया कौन जाएगा यहां से यहां से रम नाजी जाएंगे राम नाजी आप जाएंगे सवाल आप शुरू हो जाएए अब पैसर जमाच चौबिस बने नमासी सैंतालिस घटा अर्तिस बने गुनेश बीस गुणा छे बने एक सब इस अठतर भाग छे बने तेरा कट है ने तो कहीं गलत लगा है देखो बताओ सही बताओ फिर से देखो जली से देखो कहां क्या हुआ है क्या गड़बड हुई क्यों आपका अंक नहीं है वहाँ बस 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 चलिए चलिए मैं आपको बताती हूँ क्या गलती होगए आप इधर आएं आप आईए धर अंक सारे यहां मौझूद है आपने यहां यह जादा लगा दिया तो आपका एक वहाँ चला गया ठीक है तो आपका ये और ये आपका दूसरा और चौथा सवाल आपका जवाब गलत था आपका पहला है उनासी सही है दूसरा आपका गलत था ये नौ होना चाहिए था और टीसरा एक सो बीस सही है और चोथा होना चाहिए था तेरा आपको मिलते हैं इसके बीस अंग चलिए हमारा हो गया बही खाता का खेल खतम देखते हैं किसने लिखे कितने अंग अपने अपने बही खाते में इमाशवर्प्रदेश की सिर्मौल जिला के सब्तरंग दिल्ली उत्री पूर्वी जिला के 120 अंग राजिस्थान अजमेर जिला के संग पूरब सी सुयोगा फेला जिया हारा यकीन नहीं आता ये वो ही किशन है पूरब सी सुन्योगा फेला जिया हारा जागी हर दिशा दिशा जागा जग साला पूरब सी सुन्योगा फेला जिया हारा कुछ कर दिखाएं राष्ट्रिय साक्षर्ता मिशन आप चलिए अब हमें खेल खेलेंगे जिसका नाम है देखी सुनी कुछ देखी बाते और कुछ सुनी बाते उन पे कुछ सवाल जिनों के देने हैं आपको जवाब ये खेल खेलने आएंगे हमारे खास अत्ती आप आए जावज जी आप आए शेवाना जी आप से पूछेंगी और दूसरा वाला जावेद साब आप से पूछेंगे मैं बाइक लेकिन के पास खड़ी रहूंगी और जो जवाब देगा आपको कहना है सही है सही है तो पर तालियां ठीक है ज़ीए सबसे पहले है यह सिरम और हिमाचल के लिए प्रशन जी एक आवास सुनिएगा और आप लोगों को पहचान नहीं है कि यह आवास किसकी है है कि बड़ी चीजों के तरफ आप आवश्चक ध्यांदे लेकिन ये छोटी चीज अपने जगी क्या कर सकते हैं जिसमें हमाचल प्रदेश और प्रगर्टी करें और सुन्दर दिखें चलिए सोचिए इंद्रा गांदी जी इंद्रा गांदी चलिए अब ये है डिल्दी की जलाक प्रशन क्या नून के अनुसार पंचायत और नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए कितनी प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं कि चलिए आपका सी तीस प्रतिसर तीस में थोड़ा सा और जोड़िये जोड़िये जलिए ये अजमेर राजिस्थान की तीम है ये बताइए कि ये गाना किस महान रिखते के बारे में है अधिविना खड़क बिना धाल ना बर्मती के तंस तुने कर दिया कमारा महत्मा गांदी बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलिए जावे जी ये है हमाचत प्रदेश की टीम और आपको पूछना है उनका अग्ला सवाद पहला सवाल ये है कि हमारा जो राश्ट्रिय गीत है जन गनमन यह किसने लिखा इसने लिखा रविंदरनात थाकुन जो सब्सक्राइब आपको ये पहले गीत की फिर सवाल करेंगे जी गीत किसने लिखा है ये गीत किसने लिखा है सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा एकवाल सब्स at ये बेकुल सही था इकबाल का लिखा था बहुत सही डॉक्टर मोहमद एकबाल का लिखा हुआ है सभी बात के अचले यह में राजस्तान का प्राश्च आप लोगों से अच्छ यह है कि भारत के आजादी के बाद पहले प्रदान मंत्री कौम थे ज्लिए इस मज़ेदार खेल के बाद देखते हैं कि इसको मिले कितने अंक हिमाशल प्रदेश, सिर्मौर जिला के 90 अंक दिल्ली उत्री पूर्वी जिला के 140 अंक रादिस्थान अजबीर जिला के 120 अंक आप हमारे इस अक्षर मेला का एक आखरी खेल है जो बहुत ही मज़दार खेल है इसका नाम है बारा खड़ी हम आप सबको एक-एक शब्द देंगे उस शब्द की मात्राओं और अक्षरों को लेकर आपको जोड़कर, मोड़कर, तोड़कर दूसरे शब्द बनाने है जितने शब्द आप बनाएंगे उतने अंक हम आपको देंगे एक-एक मेंबर आएगा हर टीम में से और यहां ब्लाक पॉर्ट पे कलम के साथ लिखेगा आप लोग मदद कर सकते हैं पीचे से लेकिन जो लिखने जाएगा सोच समझ के लिखेगा सलीम भाई आप जाएगे चलिए सलीम भाई आपका शब्द है देव नागरी और आपका समय शुरू होता है अब नारी नर्द देवा वन गाना रिंग नारी जोर से नारा देखा देगा गरी देवा रिन बस बस सलीम भाई चलिए जावेज जी आपको दिख रहा है यहांते यह देखे देब नहीं है अमारे पास तो यह नहीं हो सकता नगरी में आ की मात्रा लग गई तो यह नहीं हो सकता यह नारी सही है यह द यह नहीं हो सकता वन सही है यह तीग कुछ नहीं होता फो भी नहीं है नारी दोबारा हो गया इनके पास नाना दो आखी मातर लिखने के लिए जैकिशन आप जाएंगे बारा खड़ी के लिए पलं दीजे और आपका शब्द है समाजबादी और आपका समय शुरू होता है अब समाज आप यहां से मदद कर सकते हैं मास वादी सम कहा इनोंने वाद दवा जमा मजा नस्रीन मजा कह रही है बिंदी लगिये वहां दस चलिए बार वजबाद दाव दवा दवी यह दवी है दवी नहीं हो सकता और यह वस मास, मास ठीक है, वस नहीं हो सकता, मास सही है, वादी दुबारा हो गया शायद, हाँ, यह दुबारा हो गया, और सम और वाद नहीं हो सकता, यह भी दुबारा हो गया, जमा सही है, मजा सही है, हम बिंदी के लिए नहीं कातेंगे इनके अंक, माजा दुबारा हो गया शायद, यह नहीं होता माजा हमने पहले भी काटा वाए वहाँ और यह बाद यह दुबारा हो गया आपका इनके होगे दस इनके होगे सो अंक आप मज़े बताएं कनिया जी कि अजमेज दिला की राजिस्थान टीम से कौन जाएगा बारा खड़ी खेलने ये विमला बेन लातम जोगी जाओ बहुत अच्छे ये रोग अच्छे अच्छे लिखना और तुम्हारा शब्द है बारा मासी और आपका समय शुरू होता है हर बार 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 लिए महा माशा माश लिए महा मार सोचो मेदी बाई बार रहम बहुत अच्छे रहां मेदी बाई ने कहा शीर कहा रहा ना सीर महर देखो अक्षर क्या है वहाँ पर अच्छी राम रामा रम बारा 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 पस आरमा ये तक बहुत अच्छा बहुत साफ बड़ा बड़ा लिखा आपने बार मासी मास हम हर महा मासा ये है मार हर दोबारा हो गया ये है सीमा रहम सर सार महर रहा हर फिर से हो गया हसी राम रामा मरा मारा बारा बारी आपके हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौदस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्निस बीस एककेस दोसाथ गारी और बच्छे ये लड़की जिसको बच्छपन में पढ़ने का मौका नहीं दिया अपने प्रदेश अपने देश का नाम रोशन किया है इसके लिए जोड़ता तालिया बजाती है चलिए हमारा बारा खड़ी का खेल खत्म होता है अब इससे पहले कि हम देखें कि आज के नैशनल पाइनल्स के विजेता कौन है मैं स्वागत यहां करना चाहूंगी शबाना जी और जाविद सखापका आईए जवाना जी आपको यह हमारा खेल अच्छा लगा हमारा मेला पसंद आया बहुत अच्छा लगा और जिस जोश के साथ सब लोगों ने इसमें भाग लिया है यह बहुत मुबारक के काबिल है और मैं चाहूंगी कि यह लोग जाके वापस अपने प्रदेश में और भी लोगों को शामिल करें इसके साथ जाविद साब मैं तो बहुत ही इंप्रस हुआ इसलिए कि इसमें से बहुत सारे सवाल तो ऐसे थे मैं तो जवाब दो सकता यह जोड़ना घटाना और यह गड़ित जो था यह तो बिल्कुल मेरे बसका नहीं था वाह चलिए अब पुरुसकारों का एलान करने से पहले मैं आपको यह बता दू कि यह पुरुसकार हैं क्या तीसरी टीम के हर खिलाडी को मिलेंगे 1200 रुपे दूसरी टीम के हर खिलाडी को मिलेंगे 1500 रुपे और जीतने वाली टीम के हर खिलाडी को मिलेंगे 2000 रुपे अब इनके साथ और इनके शुभादर से देते हैं आज के पुरुसकार देखते हैं किसको क्या मिला आज के तीसरे स्थान पे हैं हिमाचल प्रदेश के सिर्मौल जिला 130 अंख लेकर और दूसरे स्थान पे हैं दिल्ली के उत्री पूर्वी जिला के 240 अंख लेकर आईए कौन आईगा है आईगा और आपके हमारे इस अक्षर मेला के विजेता हैं राजस्थान के अजमेर जिला के तीन तो तीस अंक लेकर चलिए आज का हमारा ये मेला यहीं खत्म होता है लेकिन ये मेला हमेशा के लिए खत्म नहीं हो सकता क्योंकि जब आप जैसे लोग इस मेले को सजाएंगे तो भला ये खत्म कैसे हो सकता है और याद रखिएगा दीप से दीप जलाते रहिएगा और आएए मेरे साथ गाईए पढ़ना लिखना सीखो ओ मैनत करने वालो पढ़ना लिखना सीखो ओ भूख से मरने वालो पढ़ना लिखना सीखो ओ मैनत करने वालो पढ़ना लिखना सीखो ओ भूख से मरने वालो पढ़ना लिखना सीखो ओ मैनत करने वालो पढ़ना लिखना सीखो ओ भूख से मरने वालो